गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे नागरिक शास्त्र का दूसरा अध्याय। आज हम लोग पढ़ेंगे सोवियत संघ का विघटन, यानी कि सोवियत संघ का विघटन किस प्रकार हुआ। गोर्बाचेव और सोवियत संघ का विघटन। 1980 के दशक के मध्य में गोर्बाचेव सोवियत संघ की कम्युनिस्ट पार्टी के महासचिव बने। गोर्बाचेव ने सोवियत प्रणाली में कई सुधार करना चाहा और वो चाहते थे कि इसमें सुधार हो। मिखाइल गोर्बाचेव द्वारा सोवियत प्रणाली में सुधार। सोवियत संघ में धीरे धीरे नौकरशाही का प्रभाव बढ़ता गया तथा पूरी व्यवस्था नौकरशाही के शिकंजे में फंसती चली गई। इससे सोवियत प्रणाली सत्तावादी हो गई तथा लोगों का जीवन भी कठिन होता चला गया। सोवियत प्रणाली में लोकतंत्र एवं विचार की अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता नहीं पाई जाती थी, अतः सुधार की आवश्यकता थी। सोवियत संघ में एक दल यानी साम्यवादी दल का प्रभुत्व था। ये दल किसी के प्रति उत्तरदायी नहीं था। यद्यपि सोवियत संघ में पंद्रह गणराज्य शामिल थे, परंतु प्रत्येक विषय में रूस का प्रभुत्व था और सभी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय वो ले लेता था। इससे बाकी के गणराज्य स्वयं को दमित और अपमानित भी महसूस करते थे। सोवियत संघ राजनीतिक एवं आर्थिक तौर पर अपने नागरिकों के समक्ष पूरी तरह से सफल नहीं हो पाया, क्योंकि तत्पश्चात कई देशों में सूचना एवं प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में क्रांतिकारी कदम उठाए जा रहे थे। अतः सोवियत संघ को उनकी बराबरी पैदा करने के लिए सुधार परम आवश्यक था और समय की आवश्यकता हो गई थी ये। अनेक वर्षों से सोवियत संघ की अर्थव्यवस्था में प्रतिरोध पैदा होने की वजह से देश में उपभोक्ता वस्तुओं की भारी कमी उत्पन्न हो गई। सोवियत संघ के अधिकांश गणराज्य समाजवादी शासन से ऊब गए थे और वे विद्रोह करने पर भी उतारू हो गए थे। सोवियत संघ के बाहर हो रहे विभिन्न परिवर्तनों के साथ साथ अंदर भी संकट गहराता जा रहा था, जिस कारण सोवियत संघ के विघटन की गति भी तेज होती चली गई। दुनिया भर के संजीदा लोगों ने आर्थिक व राजनीतिक क्षेत्र में सुधार के प्रयासों के कारण ऐसी व्यवस्था को सराहा। इसके अतिरिक्त सोवियत सोवियत संघ ने समय समय पर अत्याधुनिक और ख़तरनाक हथियार बनाकर अमेरिका की बराबरी की, परंतु धीरे धीरे उसे इसकी बहुत बड़ी कीमत भी चुकानी पड़ी। हथियारों पर अत्यधिक खर्च के कारण सोवियत संघ बुनियादी ढांचे और तकनीकी क्षेत्र में भी पिछड़ता चला गया। उन्नीस में अफ़गानिस्तान में सैनिक हस्तक्षेप के कारण सोवियत संघ की अर्थव्यवस्था और भी कमज़ोर हो गई। सोवियत संघ में निर्यात कम होता गया तथा आयात बढ़ता गया।
उपभोक्ता वस्तुओं की भयंकर कमी होने लगी। 1970 के दशक के अंत तक सोवियत जो है वो उसकी अर्थव्यवस्था लड़खड़ाने लगी और इन्हीं कारणों से गोर्बाचेव सोवियत प्रणाली में सुधार चाहते थे। सोवियत संघ के विघटन में गोर्बाचेव की भूमिका। गोर्बाचेव ने आर्थिक व राजनीतिक क्षेत्र में सुधार के प्रयत्न किए। वे सोवियत संघ की अर्थव्यवस्था को पश्चिम की बराबरी पर लाना चाहते थे, जिसके लिए उन्होंने प्रशासनिक ढांचे में लचीलापन लाने का भी प्रयास किया। लेकिन गोर्बाचेव ने भारत लेकिन गोर्बाचेव ने देश में समानता, स्वतंत्रता, राष्ट्रीयता, प्रभुसत्ता एवं एकता के प्रशासनिक ढांचे में लचीलापन लाने का भी प्रयास किया। और गोर्बाचेव जो हैं हर तरह से इसको जो है बराबर का बराबर करना चाहते थे और उन्होंने इसके लिए स्वतंत्रता, राष्ट्रीयता, भ्रातृत्व व एकता के वातावरण को तैयार किया और बिना ही पुनर्गठन व खुलापन जैसी महत्वपूर्ण नीतियों को लागू कर दिया था। गोर्बाचेव द्वारा लागू की गई जनतांत्रिक नीतियों के कारण ही सोवियत संघ के कुछ गणराज्यों में सोवियत संघ से अलग होकर स्वतंत्र राष्ट्र निर्माण का विचार भी उत्पन्न हुआ, जिसमें रूस, बाल्टिक गणराज्यों, यूक्रेन व जॉर्जिया में राष्ट्रीयता व संप्रभुता की इच्छा का भी उभार सोवियत संघ के विघटन का तत्कालिक कारण सिद्ध हुआ। परिणाम स्वरूप सोवियत संघ को अपने गणराज्यों से अलग होने के अलग होने के निर्णय को मान्यता देनी पड़ी। इसके बाद तो एक के बाद एक सोवियत संघ के सभी पंद्रह गणराज्यों, गणराज्य उनसे अलग होकर स्वतंत्र होते चले गए और देखते देखते सोवियत संघ का विघटन भी हो गया। दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे में येल्त्सिन के नेतृत्व में सोवियत संघ के तीन बड़े गणराज्य रूस, यूक्रेन और बेलारूस ने सोवियत संघ की समाप्ति की भी घोषणा कर दी थी। साम्यवादी साम्यवादी सोवियत गणराज्य के विघटन के साथ ही स्वतंत्र राज्यों के राष्ट्रकुल का गठन भी किया गया। अब सोवियत संघ का गठन क्यों हुआ, ये हम लोग कल पढ़ेंगे।